नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Lakhan Mali में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। REET की तैयारी करने वाले हमारे विद्यार्थियों को अग्रिम बधाई है। आज मैं आपको यहाँ पर psychology का एक टॉपिक बता रहा हूँ। आपको इंपॉर्टेंट जानकारी जो है एक नोट्स के हिसाब से जो लास्ट टाइम में आपको पढ़नी चाहिए वो मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों। बस सिर्फ और सिर्फ आपको सुनना है, जब भी आप फ्री रहते हो तब आप एक बार सुन लो। निश्चित रूप से हमारी गारंटी है कि इसमें से सवाल आएगा, आपका ये वादा है हमारा, सौ परसेंट गारंटी दे रहे हैं आपको। एग्जाम देने के बाद में आप पेपर मिला सकते हो दोस्तों। इसमें अवस्थाओं के बारे में बता रहे हैं। आपको पता है कि बाल विकास का आपका टॉपिक चलता है और बाल विकास का आपकी पहली यूनिट है, ठीक है, उसमें से आपका निश्चित प्रश्न आने वाला है। तो बाल विकास के अंदर जो हमारी अवस्थाएं हैं, अवस्थाओं के अलग अलग नाम हैं, ठीक है, उनके उपनाम हैं, जैसे शैशवावस्था के कौन कौन से नाम हैं, बाल्यावस्था के नाम कौन कौन से हैं, किशोर अवस्था के कौन कौन से नाम हैं, इनमें से निश्चित रूप से आपका एक प्रश्न आएगा दोस्तों। तो मैंने इसमें एक साथ सबको समेटा है, एक साथ उसमें लिखा है और मैं उसको आपको अच्छे से समझाऊंगा। चलिए बता रहा हूं मैं आपको एक एक अवस्था को। तो यहां पर देखिए मैंने अच्छे से नोट्स बनाए हैं। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने आपकी सुविधा के लिए यहां पर नोट्स बनाए हैं, अवस्था एक नजर में। तो यहां पर देखो सबसे पहले हमारी शैशवावस्था है। शैशवावस्था जो हम जानते हैं कि जन्म से पांच वर्ष तक हम इसको मानते हैं, ठीक। तो शैशवावस्था को हम किन किन नामों से जानते हैं, ऐसा प्रश्न हमारा जरूर आता है। आप कभी भी कोई सा पेपर उठा के देख लो तो आपको याद रखना है, आपको ऐसे दिमाग में बैठाना है कि शैशवावस्था यानी पांच साल तक का बच्चा है छोटा, ठीक है, अब वो क्या क्या हरकतें करता है उसकी हरकतों को दिमाग में रखना है, और हरकतों को दिमाग में रखोगे तो गारंटी से आपका सवाल सही होगा और आपको याद भी रख पाओगे आप। सबसे पहले है सीखने का आदर्श काल कहते हैं, यानी शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल कहते हैं। आपको पता है कि पांच वर्ष तक का जो बच्चा है उसकी सीखने की जो क्षमता होती है वो बहुत ज्यादा होती है, बहुत तीव्र गति से सीखता है वो। आपको पता है कि बच्चे को आप कभी-कभी गाली सिखा देते हो कि बच्चा ऐसा बोल इसको, है ना, गाली सिखा देते हो फटाफट सीख जाता है वो, फटाफट तुरंत कैच करता है वो। टीवी पे कोई गाना चल रहा है, गाने को फटाफट कैच कर लेता है, ठीक है। बच्चे छोटे छोटे गाने गाते रहते हैं, वो इसी वजह से क्योंकि उनका आदर्श काल है सीखने का, ये वो फटाफट सीख जाते हैं। जैसे कोरी स्लेट होती है उस पर कुछ भी लिखा जा सकता है, उसी प्रकार ये बच्चे हैं। तो सीखने का आदर्श काल किसे कहते हैं, यदि प्रश्न आया तो आपका हो जाएगा शैशव काल यानी शैशवावस्था, ठीक है। आदर्श से शैशव याद रख लेना है, आदर्श में शय आ रहा है और शैशवावस्था में भी शय आ रहा है, तो आपको ध्यान रखना है, इससे ट्रिक जोड़ दो आप, आदर्श शैशवावस्था याद रहेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद में है इसको भा, भावी जीवन की आधारशिला। आपको पता है कि जब मकान बनाते हैं तो मकान बनाने से पहले नींव रखनी पड़ती है कि नहीं, आप नींव लगाते हो कि नहीं मकान की, तो तभी जाकर के तो आपका बहुत बड़ा भवन बन सकता है, बहुत बड़ी बिल्डिंग बना सकते हो आप, और बिना नींव के तो बना नहीं सकते। तो हमारा जीवन स्टार्ट होता है शैशवावस्था से, तो शैशवावस्था हमारी आधारशिला है, यानी हमने नींव रखी है जीवन की, ऐसे आपको याद रखना है इसको, ठीक है। ऐसे ट्रिक से याद रखो आप, रटना नहीं है आपको, रट्टा लगाने से काम नहीं चलेगा बच्चों, ठीक, ऐसे समझना आपको, ये ट्रिक ध्यान रख लेना, एक बार सुन लो गारंटी से याद रहेगा। तो ऐसे करके हमारे मकान की नींव लग गई, तो हमारे जीवन की नींव लग गई, तो इसको आधारशिला कहते हैं। तीसरा है इसमें जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल।
अब दोस्तों आप बताइए कि जीवन में आपने सबसे ज़्यादा मस्ती कहाँ पर की, बदमाशी आपने कहाँ की, नौटंकी आपने कहाँ की, आपने नाटक सबसे ज़्यादा कहाँ पर किया था, जहाँ पर कोई आपको डांटता नहीं था, सब लोग हंसते थे आपकी बदमाशी से, आप कोई गलती करते तब भी लोग हंसते थे। ऐसा आपने सिर्फ एक ही जगह किया होगा, वो किया होगा शैशवावस्था में। ठीक है, हालांकि बाल्यावस्था में स्टार्टिंग में करते हैं ऐसा, लेकिन ज़्यादा होता है शैशवावस्था के अंदर। बच्चों की छोटी छोटी हरकतों को देख करके बड़ा मजा आता है, सब लोग उसको देखते हैं, हंसते हैं, खेलते हैं, जब कुछ भी कर रहा है, मिट्टी में खेल रहा है, कैसा भी गंदा है, फिर भी हमें मजा आता है। तो कहने का मतलब महत्वपूर्ण काल होता है जीवन का, ये सबसे इंपॉर्टेंट काम काल होता है। तभी तो कहते हैं कि सारा कुछ ले लो, लौटा दो मुझे बचपन का वो दिन, यानी बचपन का वो समय लौटा दो, सारा कुछ ले लो आप भली। तो वही बचपन का समय यानी शैशवावस्था जो है वो सबसे महत्वपूर्ण काल है दोस्तों। इसके बाद में है अनुकरण द्वारा सीखने का अवस्था। अनुकरण द्वारा सीखने की अवस्था, यदि प्रश्न आता है कि अनुकरण से सीखने की अवस्था कौन सी है, तो आपको बताना होगा शैशवावस्था। सिंपल सा है, आपको पता है कि जो छोटे बच्चे हैं, पांच साल तक के बच्चे, वो अनुकरण से सीखते हैं, यानी जैसा आप करोगे वैसा सीखते हैं। बत-, जैसे बंदर नहीं होते हैं क्या, बंदर आपको, आपको पता है कि टोपी वाली कहानी, आपको कैप्सुलर की कहानी याद है, उसने किस प्रकार से टोपियां ली, खुद ने टोपी लगाई, बंदरों ने लगा ली। बच्चे सेम उसी प्रकार से करते हैं, आपकी नकल करते हैं। यदि आप गुटखा खाओगे और आप रोज आपको देख रहे हैं बच्चे, तो निश्चित रूप से वो सीख जाएंगे। आप रोजाना चाय पीते हो, बच्चे आपको देखते हैं रोजाना, निश्चित सीख जाएंगे। आप कुछ भी करते हैं, आप कुछ बोलते हैं तो वैसा सीख जाएंगे वो, आप कुछ करते हैं तो वैसा वो सीख जाएंगे, क्योंकि वो देख करके अनुकरण करते हैं। ये फैक्ट है, और ये ज़्यादा अनुकरण होता है आपका यहाँ पर, इसीलिए इसको अनुकरण की अवस्था कहते हैं। आगे है तीव्रता से शारीरिक विकास की अवस्था, बिल्कुल फैक्ट है। आपको पता है यदि जो शारीरिक विकास में सबसे ज्यादा तीव्र जो विकास होता है वो कहां पर होता है भाई, आपको पता है, बताइए, शैशवावस्था में। यानी शैशवावस्था के अंदर सबसे ज्यादा तीव्र गति से शारीरिक विकास होता है। ठीक है, उसके बाद में है आगे क्षणिक संवेग की अवस्था, यानी जो संवेग की अवस्था है लेकिन क्षणिक संवेग की अवस्था। क्षणिक का मतलब है संवेग, आप जानते हैं संवेग कई तरह के हैं, जैसे गुस्सा हो जाना है, प्रसन्न हो जाना, खुश होना, ये सब संवेगों में आते हैं सारी की सारी चीजें। तो आपको पता है कि क्षणिक रहते हैं इनके संवेग। जैसे मान लो गुस्सा भी हो गया तो क्षणिक एक आध सेकंड का। जैसे मान लो बहुत तेज रो रहे हैं बच्चे, तो उनकी ची-, आपने कोई चीज़ छीन ली उनसे, आपने उनका खिलौना छीन लिया तो बहुत तेज रो रहे हैं, उठा पटक कर रहे हैं, गिर रहे हैं, उठ रहे हैं, बहुत तेज रो रहे हैं, आप उनको दे दीजिए वापस, तुरंत शांत, केवल एक ही सेकंड लगेगी, जैसे कोई बटन दबा दिया हो। ठीक है, जैसे मान लो उसकी मम्मी के पास है, मम्मी से किसी ने दूसरे ने ले लिया, बहुत तेज रो रहा है बच्चा, ठीक है, मम्मी ने वापस ले लिया, तुरंत क्षणिक संवेग है, यानी कि गुस्सा करना, रोना, हंसना, जो भी रहता है वो क्षणिक रहता है। ऐसे इनको संवेग, जो क्षणिक संवेग की अवस्था इसलिए हम कहते हैं। तो इसमें आपको समझ में आ गया होगा कि क्षणिक संवेग की अवस्था कौन सी होती है, शैशवावस्था। इसके बाद में है समुचित सांवेगिक विकास की दृष्टि से स्वर्णिम काल है ये। ठीक है, स्वर्ण काल हमारा वैसे तो किशोर अवस्था को कहते हैं, लेकिन यहां पर आपको ध्यान रखना है कि समुचित सांवेगिक विकास की दृष्टि से, यानी हमें हमारे समुचित सभी प्रकार के जो संवेग हैं उनके विकास की दृष्टि से यदि देखा जाए तो हमारा जो स्वर्ण काल है वो है शैशवावस्था।
क्योंकि यहाँ पर सभी प्रकार के जो हमारे संवेग हैं वो विकसित हो जाते हैं। हम यदि बच्चों को अच्छे से देखें, एक एक चीज़ को नज़र करें, तो उसमें पता लगता है कि हर प्रकार का संवेग यहाँ से उत्पन्न होता है बच्चे के अंदर। अब उस संवेग को हमें कैसा बनाना है वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है। उसको माहौल किस प्रकार का दे रहे हैं, उसको वातावरण किस प्रकार का दे रहे हैं, उसी के हिसाब से उसका संवेग तैयार होता है। यदि हम चाहते हैं कि बच्चों को गुस्सा वाला बनाना है तो उसको हम बना सकते हैं, वैसा हमें माहौल क्रिएट करना होगा, और अच्छा बनाना है तो उसका माहौल वैसा ही देना होगा। तो इसमें संवेगों का पूरा यहाँ पर विकास हो जाता है बच्चे का। तो वो कौन सी अवस्था है? शैशवावस्था। आगे सीखने की आयु। तो हमने आपको पहले ही कहा कि बच्चे इस अवस्था में बहुत ज़्यादा सीखते हैं, यानी कि कुछ ना कुछ ऊटपटांग काम करते ही हैं। खिलौना आप लाओगे तो खिलौने को पहले देखेंगे भाई इसमें क्या सिस्टम है, इसी को तो अधिगम कहते हैं वो, ठीक है। नया कुछ सीख रहे हैं तो अधिगम हो रहा है उनको, तो खिलौने को पहले खोलेंगे जरूर वो, चाहे आप देख लेना एक बार परख के देख लो आप, कोई का बच्चा है वो, आप खिलौना लेके आए चाहे पाँच सौ हज़ार कितने का भी लाए, दो दिन चलाएगा उसको, फिर देखेगा उसमें है क्या मामला, खोलेगा उसको, तोड़ेगा, बिगाड़ेगा, फिर उसमें से और कुछ बनाएगा वो। तो सीखता है वो, हर जगह सीखने की कोशिश करता है, इसीलिए सीखने की आयु कहते हैं शैशवावस्था को, ठीक। उसके बाद में है खिलौनों की अवस्था। बस ये तो आप समझ ही गए होंगे सबसे ज़्यादा खिलौने आप किस अवस्था में खेले होंगे, आप सबसे ज़्यादा खिलौने आपके पास कब हुई, कब थे, ठीक है, सबसे ज़्यादा खिलौने से आप कब खेलते थे और कौन से बच्चे सबसे ज़्यादा खिलौनों से खेलते हैं, सबसे ज़्यादा प्रेम किसको होता है, तो आपको याद रखना है शैशवावस्था है, वो पाँच साल तक की अवस्था है, ठीक है। ये तो है खिलौनों की अवस्था, लेकिन खेल की अवस्था बाल्यावस्था होती है। लेकिन अभी अभी हम बात कर रहे हैं इसमें खिलौनों की अवस्था की। इसके बाद में हमारा लास्ट है अतार्किक चिंतन की अवस्था। अतार्किक चिंतन की अवस्था इसलिए क्योंकि यहां पर बच्चे तर्क नहीं कर सकते, चिंतन तो रहता है उनका लेकिन वो तर्कपूर्ण नहीं रहता है, अतार्किक वाला चिंतन होता है, ठीक है। वो आपसे यहां प्रश्न बहुत करते हैं, तो बहुत ज्यादा जिज्ञासा उनमें रहती है, कुछ भी सवाल आपसे कर सकते हैं, ऐसे ऐसे सवाल कर सकते हैं कि आपको भी उनका आंसर नहीं पता होता है, ठीक है, आपको अंदाजा भी नहीं होता है कि भाई ये सवाल भी हो सकता है क्या। वो कुछ भी पूछ सकते हैं, कैसा भी सवाल कर सकते हैं और कभी भी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन वो तर्क नहीं कर पाते हैं। चिंतन तो करते हैं वो हर जगह पर, ठीक है, ऐसा क्यों हो गया, अच्छा कोई आया तो ये क्यों आया, ये कौन है, ये क्या है, ये कुछ भी कर सकते हैं सवाल वो, ठीक है। ऐसे तो ऐसे करके जैसे मान लो एक बच्चे ने पूछ लिया कि भाई ये ये पेड़ में पत्ता देखा तो ये पत्ता है, ये क्या है, ये क्यों गिरता है, ये पीला क्यों है, ऐसे कुछ भी पूछ सकते हैं, टमाटर लाल ही क्यों है, ऐसे सवाल पूछ लेते हैं कुछ भी। इसलिए हमें भी उनके लिए जानकारी इकट्ठी करनी पड़ती है। तो ऐसे करके हमने इसमें जो दस नाम बताए हैं, हम गारंटी देते हैं कि यदि शैशवावस्था से इस प्रकार का सवाल आता है तो इनसे बाहर नहीं आएगा आपका, ये निश्चित मान लेना आप। ये छोटा सा वीडियो है, इसमें शैशवावस्था की आप कंप्लीट एक सवाल आपका तैयार हो जाता है, एक या दो जो भी प्रश्न आपके आने हैं वो इसमें से जरूर मिल जाएगा दोस्तों। और थोड़ी सी हमने इसमें एक ट्रिक जोड़ने की कोशिश की है जिससे कि आपको याद रह जाए, रटना नहीं पड़े, केवल सुनना है। आप बस एक गाना सुन रहे हो उस प्रकार से सुन लो, जब भी खाना बना रहे हैं, जब कुछ भी आप ऐसा काम कर रहे हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, उस समय आप इसको सुन सकते हैं दोस्तों। तो thanks दोस्तों, इसको अच्छे से सुनें, निश्चित रूप से आपको फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि एक या दो सवाल आपके इसमें से गारंटी से तैयार हो जाएंगे दोस्तों। तो आगे हम बताएंगे, इसी प्रकार से बाल्यावस्था को बता दूंगा मैं और इसी प्रकार किशोरावस्था को बता दूंगा। ऐसे ही एक वीडियो में हम आपको परिभाषाएं बताऊंगा। मेरे पास परिभाषाओं की ट्रिक है, उस ट्रिक से हम हर परिभाषा को याद करवा सकते हैं, आपको रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, बिना ऑप्शन देके ही फटाफट बता दोगे आपकी ये उसकी परिभाषा है, ठीक है। तो वो नेक्स्ट अगले वीडियो में बताऊंगा मैं। तो धन्यवाद दोस्तों, thanks. अच्छे से तैयारी करें और अपना जो शिक्षक बनने का सपना है उसको जरूर पूरा करें। धन्यवाद, thanks.